फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मैं हूं अनु और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल जिसमें आपका स्वागत है और अभिनंदन है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि ये लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद सिक्स चैप्टर क्लोज, ठीक है। तो ये NCERT बुक से है और ये class-9th के लिए है, मैथ्स बिहार बोर्ड के लिए स्पेशल है, हिंदी मीडियम, ठीक है। तो आइए मेरे अकॉर्डिंग फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करते हैं, क्वेश्चन को रीड आउट करते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को समझकर फिर इसको सॉल्व करते हैं। लेकिन ये ऐसा क्वेश्चन है जिसको तो आपको दो, दो से तीन बार प्रैक्टिस करने होंगे, तब जाकर आपको बनाने में बहुत आसानी फील होगा। तो चलिए आइए हम बनाते हैं। हाँ, तो क्वेश्चन क्या है, दी गई आकृति में त्रिभुज पी क्यू आर की भुजा क्यू आर को पी बिंदु एस तक बढ़ाया गया। कौन सा त्रिभुज? P Q R. P Q R त्रिभुज कहाँ है, कौन से गली में? पी क्यूब आर। देखिए ये पी क्यूब आर एक त्रिभुज है जिसको एस तक बढ़ाया गया है, इसकी एक भुजा, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, यदि पी क्यूब आर और पी क्यूब आर और P R S, P R S के समद्विभाजक बिंदु टी, समद्विभाजक बिंदु टी मतलब कि ये जितना होगा उतना ये होगा, समद्विभाज कर रहा है कौन सा एंगल का, पी आर एस को समद्विभाज कर रहा है, समद्विभाजक भुजा बिंदु टी, और वो बिंदु जो समद्विभाज कर रहा है वो बिंदु का नाम टी है, ठीक है। तो सिद्ध कीजिए कि angle cube T R, cube का है, cube T R is equal to half cube P R, cube P R, cube P R. देखिए क्यूब टी आर इसका जो है वन बटा दो क्यूब पी आर का है, cube sorry cube P R का ये जो है एक बटा दो है, ठीक है। तो इसको देखिए कैसे हम प्रूफ करते हैं। First of all given that जो दिया गया है, देखिए धीरे धीरे आप स्क्रीनशॉट करते जाइए और आप पहले नोटबुक में, अ, राइट डाउन कर लीजिए, उसके बाद आप धीरे से धीरे समझिए, ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए सबसे पहले हम क्या किए, जो दिया गया है वो लिख लिए, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, लिख लिए। फिर अब हम क्या चल रहे हैं, पी क्यूब आर में, पी क्यूब आर की बात ही हो रही है तो पी क्यूब आर में चल रहे हैं, पी क्यूब आर में वही त्रिभुज ही है। चलिए उसमें चलें तो एंगल देखिए पहले आप स्क्रीनशॉट करके अपने नोटबुक में लिख लीजिए, ठीक है, उसके बाद धीरे धीरे आप खुद समझ लेंगे। हाँ, तो देखिए angle P cube R plus P R cube, P cube R कहाँ है, P cube R, P cube R plus P R S, P R S plus Q P R, cube P R is equal to एक सौ अस्सी डिग्री। ये त्रिभुज के तीनों कोनों का मान एक सौ अस्सी डिग्री होता है, एक सौ अस्सी डिग्री इस त्रिभुज के अनुसार लिखा गया, ठीक है। Question number, equation number first. अब चलते हैं त्रिभुज टी क्यूब आर में। टी क्यूब आर भी तो बन रहा है एक त्रिभुज टी क्यूब आर में, ठीक है। टी क्यूब आर में भी उसी तरह त्रिभुज के तीनों कोनों का मान एक सौ अस्सी डिग्री है। ये इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन टू होगा। अब इक्वेशन फर्स्ट और टू से हम चलते हैं, क्या मिला, वन और टू से दोनों को इक्वल इक्वल में लिख दिए। तो देखिए क्या मिल रहा है, ये जो टी आर क्यूब है, यहाँ देखिए टी आर क्यूब, उसको हम किस तरह बढ़ा कर लिख सकते हैं, तो किस तरह से लिखते हैं, P R cube plus P R T, ठीक है। फिगर ऊपर दिख रहा है आप अपने नोटबुक में, देखिए P T cube plus P R T को लिख सकते हैं हम टी आर क्यूब, बिल्कुल लिख सकते हैं। चलिए सारा कुछ फिर उस एल एच एस जो है आर एच एस है उसको ऐसे ही उतार दिए, बाकी सबको ऐसे ही उतार दिए। बस हम सिर्फ किसको चेंज किए तो टी आर क्यूब के कुछ कारण है इस करके उसको सिर्फ हम चेंज किए, बड़ा प्रसारित रूप लिखे। उसके बाद देखिए इसको कोष्ठ से हटा कर लिखे, लिख दिए एक बार। तो देखिए टी आर ए क्यूब और टी आर क्यूब दोनों में मिल गया, पी आर क्यूब और पी आर क्यूब दोनों को काट दिए, इक्वल में है तो कट जाएगा, है ना। तो जो बचा वो लिख दिए, दिक्कत है नहीं। इसको इक्वेशन नंबर थर्ड मान रहे हैं, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्या लिखते हैं, चूंकि Q T P cube R का समद्विभाजक है, क्यूब टी देखिए क्यूब टी इस एंगल का समद्विभाजक है, पता है क्वेश्चन में दिया गया, इसलिए T cube R is equal to half P cube R लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते हैं। तो इसको इक्वेशन में बनाइए तो क्या हो जाएगा, P cube R, P cube R, ये टू उधर चल जाएगा तो टू टी क्यूब आर हो जाएगा, बिल्कुल होगा। इसको क्या किया, इक्वेशन नंबर फोर बना दिए, क्लियर है। अब चलिए इक्वेशन नंबर थर्ड और इक्वेशन नंबर फोर से क्या मिलता है, इक्वेशन नंबर थर्ड और इधर इक्वल इक्वल में कर दिया इक्वेशन नंबर फोर। तो देखिए टू टी क्यूब आर है, इधर एक टी क्यूब आर है, तो एक कट जाएगा तो एक इधर बच जाएगा, इधर वाला तो ख़त्म। तो क्या होगा, पी आर टी ये बच जाएगा और फिर यहाँ पे एक टी क्यूब आर तो बचेगा ही बचेगा, फिर इधर ही तो जो बचा है उसको इक्वेशन नंबर फाइव बना दिए, क्लियर है। अब क्या लिख रहा है, चूँकि R T P R S का समद्विभाजक है, आर टी आर का है, आर टी किसका है, पी एस का समद्विभाजक है, बोला ही गया था क्वेश्चन में भी। तो वो समद्विभाजक है, हिल रहा है ना, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं जैसे यहाँ पे लिखे, चलिए क्लियर है, वैसे ही लिख सकते हैं।
और क्या P R S T cube R का बहिष्कोण है? बहिष्कोण किसको कहते हैं? बाहर वाले कोण को बहिष्कोण कहते हैं। त्रिभुज के बाहर वाले कोण को बहिष्कोण कहते हैं। आर टी ये बच जाएगा और फिर यहाँ पे एक टी क्यूब आर तो बचेगा ही, बचेगा फिर इधर ही। तो जो बचा है उसको इक्वेशन नंबर फाइव बना दिए। क्लियर है? अब क्या लिख रहा है, चूँकि R T P R S का समद्विभाजक है, आर टी, आर का है, आर टी किसका है, पी एस का समद्विभाजक है, बोला ही गया था क्वेश्चन में भी। तो वो समद्विभाजक है, हिल रहा है ना, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं जैसे यहाँ पे लिखे, चलिए क्लियर है, वैसे ही लिख सकते हैं। और क्या P R S T cube R का बहिष्कोण है? बहिष्कोण किसको कहते हैं? बाहर वाले कोण को बहिष्कोण कहते हैं। त्रिभुज के बाहर वाले कोण को बहिष्कोण कहते हैं। क्लियर है? चलिए उसके बाद क्या करते हैं, इक्वेशन में लिख दिए, ठीक है। फिर जो इक्वेशन दिया गया था उसको यहाँ पे लिखते हैं। देखिए P R S equal to two T cube R plus Q P R, यहाँ से इसको क्या किए, इक्वेशन नंबर सिक्स कर लिए। अब देखिए क्या करते हैं, P R T, P R T कहाँ है, P R T, P R S था, P R T, P sorry P R T, P I, ये वाला एंगल, ठीक है, ये वाला एंगल को is equal to half P R P R S लिख सकते हैं। इस एंगल के इक्वल में इसको इस, इस तरह से लिख सकते हैं। फिर इसको इस क्वेश्चन नंबर फाइव में सेवन को घटा दिए, फाइव में सेवन को घटा दिए तो ये मिल गया, प्रूफ हो गया। क्लियर है? तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो please like, subscribe, comment and share जरूर जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। और हाँ, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा हार्ड था तो इस करके इसको आपको तीन से चार बार नोट कॉपी में या फिर रफ कॉपी में आपको बनाकर सीखने होंगे।